दोस्तो इंडिया एक ऐसा देश है जहां दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा रोड नेटवर्क है जिसकी लेंद 12 लाग किलोमीटर है लेकिन पूरे रोड नेटवर्क का सिर्फ 1.6 लाग किलोमीटर नेशनल हाइवे है और जिसका परसेंटेज सिर्फ 2.5 है जो की काफी कम है इसकी कैपेसिटी बढ़ाने और ने कनेक्शन बनाने के लिए सरकार कई बड़े एक्सप्रेसवे पर वर्क कर रही है तो चलिए दोस्तो जानते हैं भारत के 10 अपकमिंग एक्सप्रेसवे के बारे में ये देश के टीन अश्टेट बिहार उत्तरपर्डेस वेश बंगाल को एक दूसरे से काफी अच्छे तरिके से कनेक्श करेगा अभी जहां इस एक्सप्रेसवे को सफर करने में 14 से 15 घंटे का समय लगता है इस एक्सप्रेसवे के बन जाने के बाद या टाइम केवल 8-9 घं दोस्तों ये एक्सप्रेसवे को हम सक्तिपेट एक्सप्रेसवे के नाम से भी जानते है इस एक्सप्रेसवे के टोटल लेंट 802 किलोमीटर है और इसको 6 लैं के साथ एक्सेस कंट्रोल बनाया जाएगा या एक्सप्रेसवे ना सिर्फ गोवा बलकि महराष्ट के 12 जीलो को भी कनेक करेगा इस एक्सप्रेशवे का निर्मान MSRDC द्वारा किया जा रहा है जहां अभी इस रूट पर 18-20 घंटे लगते हैं सफर करने में यह एक्सप्रेशवे बन जाने के बाद यह केवल 7-8 घंटे समय रहा जाएगा यह एक्सप्रेशवे को बनाने में करीब 83,000 क्रोल रूपए की लागत आईगी नम्बब 8 पर है देली जैपूर सूपर एक्सप्रेशवे फ्रेंच यह दिली जैपूर सूपर एक्सप्रेशवे 195 किलो मेटर लॉंग एक्सप्रेशवे है जिसका नम्बर होगा National Highway 352 B इसको दिली से जैपूर की दूरी कम करने के लिए बनाया तक कंप्लीट करने का अर्ण गुवर्मेंट के द्वारा रखा गया है नमबर सेवेन पर है बैंगलोर वीजेवाडा एक्सप्रेसवे ये 518 किलो मीटर लोंग 6 लेन एक्सेस कंट्रोल एक्सप्रेसवे है जो करनाटक और अंध परदेश के 11 जीलों से होकर गुजिरेगा जिसमें करनाटक के 3 और अंध परदेश के 8 जीले सामिल है ये एक्सप्रेसवे की कुल लंबाई 624 किलो मीटर है जिसको एन ए एचाई के द्वारा डेवलप और मेंटिन किया जाएगा इस एक्सप्रेसवे को बनने में 14,000 क्रोर की लागत आईगी नंबर 6 पर है वारा नसी राची कुलकत्ता एक्सप्रेसवे दोस्तो ये 610 किलो मीटर लंबा 6 लेन का गिरिन फिल्ड एक्सेस कंट्रोल एक्सप्रेसवे होगा जिसको बनाने में 35,000 क्रोर रुपे की लागत आईगी ये अकिला एक्सप्रेसवे ही बिहार, जारकड, उत्तर परदेश, एंड वेस्ट बंगाल को कनेक करेगा इस एक्सप्रेसवे को 2026 से 2027 तक कंप्लिट हो जाने की उमीद है इस लिष्ट में नंबर फाइब पर है कानपूर लखनाव एक्सप्रेसवे जिसकी लंबाई 63 किलोमीटर है और जल इसका कंस्ट्रक्शन सुरू हो जाएगा सिक्स लैन का या एक्सप्रेसवे कानपूर और लखनाव जैसे दो मेजा सहर को जोड़ेगा ये एक्सप्रेसवे बनने के बाद यात्ता का समय लखनाव से कानपूर तक दो घंटे से कम होकर 45 मिनट तक हो जाएगा केंद्रिय सरक परिवाहन और राजमार्ग मत्राले ने एक्सप्रेसवे के लिए 1935 करवर रुपए का बजट को मंजूरी दे दी है नमबर फोर पर है देली कट्रा एक्सप्रेसवे फ्रेंट्स ये एक 650 किलोमीटर का फोर लेन अंडर कंस्ट्रक्शन एक्सप्रेसवे है और इस एक्सप्रेसवे को एट लेन तक एक्सपेंड किया जा सकता है इस Expressway को दिल्ली से जम्मू के कट्रा तक बनाया जाएगा जिसके निर्मान में लगवक 40,000 कोरो रूपए की लागत आएगी साथ ही इस Expressway का बड़ा हिसा अम्रित सर को भी कनेक करेगा अभी दिल्ली से कट्रा जाने में 14 गंटे का समय लगता है वहीं इस Expressway के बन जाने के बाद ये सफर केवल 6 गंटे का रह जाएगा इस लिष्ट में नंबल 3 पर है चंबल Expressway दोस्तो सरकार भारत माला परियोधना के अंतरगत एक ऐसा Expressway डिजाइन कर रही है जो मध्य पर्देश के पर्शिस सहर ग्वालियर के माध्यम से राजस्तान के कोटा सहर को उत्तरपर्देश के इटावा सहर से जोड़ेगा ये तीन राजियो राजस्तान मध्य पर्देश उत्तरपर्देश से होकर गुजरेगा या एक्सप्रेसवे यात्रा की समय और दूरी दोनों को वर्तमान में 10 से 11 घंटे से घटा कर 6 से 8 घंटे और 490 किलो मीटर से घटा कर 404 किलो मीटर कर देगा इसे लगभग 23,700 करोर रुपए की लागत से बनाया जाएगा अगर इसका लेंद की बात करें तो ये लगभग 1256 किलो मीटर लंबा इक्सप्रेसवे है इस एक्सप्रेसवे से देश के चार राज, पंजाब, हर्याना, राजस्थान और गुजराज को कनेक्टिविटी मिलेगी साथ ही ये एक्सप्रेसवे तीन बड़ी वाल रिफाइनरी को भी कनेक्ट करेगा जो की भटिंडा, बार्मेर और जामनगर में इस्थित है ये एक्सप्रेसवे पूरी तरह से दिसंबल दो हजार परचीस तक ऑपरेशनल होगा और इस एक्सप्रेसवे को कम्प्लीट करने में लगवाग 80,000 क्रोल रुपए की कोष्ट आएगी इस लिस्ट में नंबर वन पर है बैंगलोर चेन्नेई एक्सप्रेसवे प्रेंच बैंगलोर चेन्नेई एक्सप्रेसवे साओ्थ इंडिया का सबसे बड़ा एक्सप्रेसवे है इस प्रोजेक्ट की टोटल को 17,930 करोल रुपए है इस एक्सप्रेसवे में फोर लेन होगी और ये कम्प्लीट एक्सेस कंट्रोल एक्सप्रेसवे होगा इस Expressway का टोटल लेंड 258 किलोमेटर का होगा ये करनाटक की कैपिटल सिटी बैंगलूरू से टामिनलाडू की कैपिटल सिटी चेन्नाई को कनेक करेगा इस पूरे प्रोजेक्ट को 2025 के इंटर कम्पलीट हो जाने का अनुमान है इस Expressway की अगर और खासियत की बात करें तो ये Expressway जिस भी एरिया से गुजरेगा वहां की प्रोपर्टी कदाम टेजी से इंक्रीज होगा तो दोस्तों ये थे इंडिया के टॉप 5 Expressway जो जल कम्पलीट होने के अनुमान है मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बार